Hello friends, welcome back to SKH classes. Friends, जैसा कि आपको पता है प्रोग्रामर की जो सीरीज़ है वो हम कंटिन्यू इस चैनल के थ्रू कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपने जो पिछली सीरीज़ में जो मैंने क्वेश्चंस करवाए हैं वो अगर आपने नहीं किए हैं तो ज़रूर अटेम्प्ट कर लेना, क्योंकि जो मैं आपको यहाँ पे क्वेश्चंस करवा रही हूँ वो लेवल के क्वेश्चंस हैं, जो आपके एग्जाम में जिस लेवल के पूछे गए हैं उसी लेवल के क्वेश्चंस यहाँ पे आपको करवाए जा रहे हैं। और सेकंड चीज़ फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि ये सीरीज जो है वो अपनी कंटिन्यू इसी प्रकार से कंटिन्यू रखे जब तक आपका एग्ज़ाम ना हो, क्योंकि इसमें अपने जितने भी आपके डाउट है वो भी अपने साथ साथ में क्लियर करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तो शुरू करते हैं। और एक चीज़, जो भी क्वेश्चंस जिसका भी आपको आंसर आता है कमेंट बॉक्स के अंदर ज़रूर लिखना, ताकि आपको पता चले कि आपकी जो तैयारी है वो किस लेवल तक है। ठीक है, अब देखो यहाँ पे क्वेश्चंस है कि in in the following list of devices which device is used in network layer. इसी प्रकार के क्वेश्चंस देखना आपको, जो नेटवर्किंग लेयर से संबंधित जो क्वेश्चंस है वो इसी प्रकार से देखने को मिलेंगे। नेटवर्किंग लेयर की नेटवर्किंग लेयर की बात करें तो टीसीपी आईपी मॉडल, ठीक है, इस पे आधारित जो क्वेश्चंस है वो भी इंपॉर्टेंट है। और सेकंड जो है ओएसआई मॉडल पे आधारित जो भी लेयर से संबंधित क्वेश्चंस है, कौन से डिवाइस कौन से लेयर पे वर्क करते हैं, उससे रिलेटेड मैं आपको एक वीडियो प्रोवाइड करवा दूंगी, तो आप इस सीरीज़ को जरूर देखना। ठीक है, और यहाँ पे जो क्वेश्चंस है इसके अकॉर्डिंग आपका जो नेटवर्किंग लेयर पे जो डिवाइस यूज़ किया जाता है वो आपको बताना है कौन सा है। तो फर्स्ट ऑप्शंस में आपका रिपीटर दे रखा है, सेकंड में आपका राउटर दे रखा है, और अगर अपनी बात करें एप्लीकेशंस गेटवे एंड नेक्स्ट है आपका स्विच। तो अगर अपनी बात करें नेटवर्किंग लेयर की तो यहाँ पे जो डिवाइस यूज़ किया जाता है वो कौन सा होगा, आपका राउटर होगा। ठीक है, राउटर जो है ये डिवाइस कहाँ पे यूज़ किया जाता है, नेटवर्किंग लेयर के अंदर। राउटर की एक विशेष बात ये है कि ये दो अलग नेटवर्कों को जोड़ने का, नेटवर्किंग लेयर के अंदर राउटर जो है ये आपको क्या है, एक रूट, राउटर मतलब रूट, ये एक रूट चार्ट जो है वो प्रोवाइड करवाता है डेटा को ट्रैवल करने के लिए। ठीक है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। डेटा को ट्रैवलिंग करने के लिए जो हमें एक रूट चार्ट देता है वो कौन है, राउटर है। और राउटर जो है इसके द्वारा हम जो है एक रूट एक नेटवर्किंग के अंदर डिफाइन कर सकते हैं। तो ये जो लेयर है कौन सी लेयर पे ये वर्क करता है, नेटवर्किंग लेयर पे वर्क करता है। इसके द्वारा अत्यंत जो कठिन नेटवर्क्स को भी आपस में कनेक्ट किया जा सकता है। एक चीज़ है, बहुत ज़्यादा जो डिफिकल्ट नेटवर्क है उनको कनेक्ट कर सकती है। तो आपको बस इतना ध्यान रखना है कि ये कौन सी लेयर पे वर्क करता है। ठीक है, सेकंड यहाँ पर देखें।
यहाँ पे ऑप्शंस में जो फर्स्ट है ये भी इंपॉर्टेंट है, ये कौन सी लेयर पे वर्क करता है, तो फिजिकल लेयर पे वर्क करता है। रिपीटर जो है इसका मतलब होता है जो भी सिग्नल आपका वीक हो चुका है उस सिग्नल को रिपीट कर देगा वापस से, उस सिग्नल को क्या कर देगा, रिपीट करके उसको स्ट्रोंग कर देगा, ठीक है। तो रिपीटर जो है वो कौन सी लेयर पे वर्क करेगा, फिजिकल लेयर पे। और राउटर कौन सी लेयर पे वर्क कर रहा है आपका, नेटवर्किंग लेयर पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट आपका जो क्वेश्चन है वो है for establishing a secure private connections across public network such as internet you may use. तो आप यहाँ पे क्वेश्चंस पूछा गया है कि इंटरनेट जैसे सार्वजनिक नेटवर्क पर, जो सार्वजनिक है, जो पब्लिक नेटवर्क है ना, सॉरी यहाँ पे पब्लिक नेटवर्क पर है ना, सार्वजनिक है जो, उस पर सुरक्षित अगर अपने को खुद का पर्सनल जो प्राइवेट कनेक्शन स्थापित करना है तो हम किसका यूज़ करेंगे। यहाँ पे जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको ये बताना है और इसकी एक फुल फॉर्म भी जो है वो भी आपको बतानी क्या है। तो अगर इसका जो करेक्ट आंसर बात करें तो वीपीएन होगा। वीपीएन जो है वो क्या करता है, इंटरनेट जैसे सार्वजनिक नेटवर्क पर हमें खुद का जो पर्सनल निजी जो है कनेक्शंस प्रोवाइड करवाने के लिए हम इसका यूज़ करते हैं और इसकी फुल फॉर्म से ही आप इसको समझ जाओगे। अगर वीपीएन की फुल फॉर्म की बात करें तो इसकी फुल फॉर्म है वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क, यानी खुद का प्राइवेट जो है नेटवर्क है उससे संबंधित है, ठीक है। नेक्स्ट देखो, वीपीएन जो है वो एक पब्लिक नेटवर्क व इनक्रिप्टेड कनेक्शन स्थापित करवा के हमें देता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चंस जो है, ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी, बहुत आ, मतलब इजी सा क्वेश्चन है, लेकिन क्वेश्चंस को थोड़ी लैंग्वेज जो है इसकी ट्विस्ट कर दी है और इस प्रकार के जो क्वेश्चंस है वही आपको देखने को मिलेंगे। इसकी फुल फॉर्म भी आपको याद रखनी है क्योंकि इस प्रकार के क्वेश्चंस जो है वो भी एग्जाम में देखने को मिले हैं, तो आपको ध्यान रखना है कि वीपीएन जो है वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क है। नेक्स्ट क्वेश्चंस देख लो आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which of following is immediate successor और हब्स, ठीक है, ऑफ हब्स। तो यहाँ पे इसने बोला है कि कौन सा हब का तत्काल उत्तराधिकारी है। इनमें से अगर अपनी बात करें तो यहाँ पे स्विच, स्विच जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। स्विच एक नेटवर्किंग डिवाइस है, ठीक है, जिसे हम हब का तत्काल उत्तराधिकारी कहते हैं। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। ये क्वेश्चंस है जो आपको कोई नहीं बताएगा, लेकिन इस प्रकार के क्वेश्चंस जो है वो आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। आपको बस ये चीज़ें ध्यान रखनी है क्योंकि ये इसको अपने क्या कहते हैं, इंटेलिजेंट डिवाइस भी कहते हैं, इंटेलिजेंट डिवाइस भी इसको कहा जाता है, क्योंकि इसके पास जब भी कोई डाटा आता है ना तो यह डाटा का डेस्टिनेशंस डिवाइस से एड्रेस मैच करके उसको ट्रांसमिट करने का काम करता है, इसलिए इसको इंटेलिजेंट डिवाइस कहते हैं। समझ में आया? इसको स्विच को इंटेलिजेंट डिवाइस क्यों कहती हैं और इसको हम जो हब है उसका उत्तराधिकारी, उसका उत्तराधिकारी भी कहते हैं, ठीक है। और इसको इंटेलिजेंट डिवाइस इसलिए कहते हैं, इसका इतना दिमाग होता है कि ये जो भी डेस्टिनेशन डिवाइस से जो है डेटा को डेस्टिनेशन डिवाइस पे जो एड्रेस होता है उससे मैच करके फिर उसको ट्रांसमिट करने की कोशिश करता है। तो इतना आइडिया ये लगा लेता है, इसकी वजह से स्विच को क्या कहते हैं हम, इंटेलिजेंट डिवाइस कहते हैं। तो ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको बस ध्यान रखना है कि इस प्रकार के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। अगर आपको इस क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर लिखना। इसमें दिया है कि निम्न में से किस ओएसआई लेयर के इस्तेमाल से डेटा का अनुवाद, इंक्रिप्शन और कंप्रेशन किया जाता है। Which of following OSI layer is meant for translating, encrypting and compressing data. तो यहाँ पे आपको ये बताना है कि कौन सी ऐसी लेयर है जिसका मतलब ये, और ये क्वेश्चंस हंड्रेड परसेंट आप नोट कर लो, इस टाइप के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। ये तीनों जो क्वेश्चंस है, ट्रांसलेटिंग, इनक्रिप्टिंग और कंप्रेसिंग, तीनों अलग अलग दे सकते हैं या फिर ऑप्शंस में एक भी दे सकते हैं जिसमें इनक्रिप्टिंग दे सकते हैं, और आपसे क्वेश्चंस में पूछ लिया जा सकता है कि ये कौन सी लेयर के द्वारा किया जाएगा। ठीक है, इस प्रकार का जो कार्य है, जो इनके कार्य है वो भी याद रखने है, कौन से स्विच का जो मतलब जैसे स्विच है, हब है, तो कौन से डिवाइस का कनेक्शन कौन सी लेयर से है, ये भी आपको ध्यान रखना है। और ये भी चीज़ें ध्यान रखनी है कि कौन सी लेयर का क्या वर्क है। तो यहाँ पे अगर अपनी बात करें ना ओएसआई लेयर की, तो यहाँ पे ओएसआई मॉडल की जो प्रेजेंटेशन लेयर है ये काम करती है किसका, यहाँ पे ट्रांसलेटिंग, इंक्रिप्टिंग और कंप्रेसिंग का। ठीक है, देखो यहाँ पे इसकी थ्योरी अगर अपने देखें तो ओएसआई जो मॉडल होता है इसकी टोटल कितनी लेयर होती है आपकी, सेवन लेयर आर्किटेक्चर होता है। ठीक है, सात लेयर का आर्किटेक्चर होता है और इसमें जिसके द्वारा नेटवर्क में कम्युनिकेशंस अपने स्थापित करती हैं। और प्रेजेंटेशन लेयर जो है वो कौन सी होती है ओएसआई मॉडल की। ओएसआई मॉडल की इस प्रकार से भी पूछी जा सकती है। तो ये कौन सी छठे नंबर की लेयर होती है जिसके द्वारा हम डाटा का ट्रांसमिशन कर सकते हैं, डाटा को इनक्रिप्ट कर सकते हैं और कंप्रेस भी कर सकते हैं। ये चीज़ ध्यान रखनी है, डाटा का ट्रांसमिशन होगा यहाँ पे, इंक्रिप्शन होगा और कंप्रेशन होगा। ठीक है, नेक्स्ट देखो क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है, नोट कर लेना। इस प्रकार के क्वेश्चंस आपको देखने को एग्जाम में जरूर मिलेंगे। तो इसी कोडिंग आपको इसी लेवल की आपको तैयारी करनी है, जो नेटवर्किंग लेयर से संबंधित क्वेश्चंस है या डेटा कम्युनिकेशन से संबंधित क्वेश्चंस है, इस प्रकार के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक जरूर करना और अपने दोस्तों के साथ में ज़्यादा से ज़्यादा ना इस वीडियो को शेयर करने की कोशिश करना, ताकि अपने इससे भी बेटर जो क्वेश्चंस है आपके एग्जाम के लेवल की वो अपनी कंटिन्यू सीरीज इसमें लेके आए। ठीक है, अब देखो यहाँ पे जो क्वेश्चन है वो क्या है कि यह बताएं कि निम्न में से कौन सा कथन सही है और कौन सा कथन गलत है। इंटरनेट ट्रैपिंग को व्यवस्थित करने में राउटर मुख्य भूमिका निभाते हैं, यानी state whether the following statement are true और फॉल्स। राउटर जो है वो प्ले जो है की role in organising internet traffic. जो राउटर है वो इंटरनेट ट्रैपिंग के अंदर जो मेन रोल है वो प्ले करता है क्या, ये आपको बताना है, ये कथन जो है सत्य है या फिर नहीं। तो जिन भी स्टूडेंट को इसका आंसर आता है ना वो अपना आंसर जरूर कमेंट बॉक्स के अंदर लिखना। ऑप्शंस मैं आपको बता देती हूँ, जो फर्स्ट जो इसमें है वो सत्य है, बिल्कुल सत्य है ये बात। ठीक है, नेक्स्ट देखो यहाँ पे repeater amplify the data signal and prevent them from weakening weakening during long range communications. तो ये बताना है रिपीटर के बारे में मैंने आपको पहले भी बताया कि रिपीटर जो है वो क्या कार्य करता है। रिपीटर जो है वीक सिग्नल को रिपीट करके उसको जो है मतलब उसकी स्ट्रेंथ को इंक्रीज करके फिर उस सिग्नल को क्या करता है, ट्रांसमिट करने का काम करता है। और राउटर जो है वो क्या काम करता है हमें, राउटर जो है वो हमें एक क्या प्रोवाइड करता है, एक रूट जो है मतलब कम्युनिकेशंस करते हैं जब डेटा का, तो उसको एक रूट, एक पाथ जो है प्रोवाइड करवाता है कौन, राउटर। तो यहाँ पे दोनों ही ऑप्शंस आपके क्या है, करेक्ट है, ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। राउटर का प्रयोग हम कई नेटवर्क को आपस में जोड़ने के लिए भी करते हैं। राउटर जो है इसका यूज हम क्या करते हैं, कई नेटवर्क्स जो होते हैं उनको आपस में कनेक्ट करता है, क्योंकि तभी ये एक रूट, एक पाथ जो है वो हमें प्रोवाइड करता है। और ये क्या काम करता है, यह डेस्टिनेशन जो होता है ना उसकी सही जानकारी के माध्यम से डेटा को डेस्टिनेशन तक एक रूट, एक पाथ जो है प्रोवाइड करवाता है, करेक्ट जानकारी लेके फिर। और रिपीटर का काम क्या करता है वो तो मैंने आपको बता दिया, इसके नाम से ही पता चल रहा है कि ये रिपीट करता है सिग्नल को, जो भी सिग्नल वीक है उनको रिपीट करेगा। और एक चीज़ आपको क्या ध्यान रखनी है, जो राउटर है वो कौन सी लेयर पे वर्क करेगा। राउटर अभी पढ़ा था हमने, बताओ सभी स्टूडेंट को अगर इसका आंसर पता है तो यहाँ पे कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर लिखें कि राउटर जो है इस कौन सी लेयर पे वर्क करेगा ओएसआई मॉडल की, और रिपीटर जो है वो कौन सी लेयर पे वर्क करेगा ओएसआई मॉडल की। सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स के अंदर अपना आंसर जरूर लिखें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो अब। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका ओएसआई नेटवर्क आर्किटेक्चर में राउटिंग का कार्य निम्न में से कौन करता है, यानी OSI network architecture the routing is performed by. आपको ये बताना है राउटिंग जो है वो कौन सी लेयर यहाँ पे करती है, और ये क्वेश्चन वापस से रिपीट हुआ है ना, ये क्वेश्चन वापस से रिपीट हुआ है, तो आपको ये बताना है कि कौन सा लेयर पे वर्क करती है। तो अगर अपनी बात करें रूट राउटर की, राउटर यहाँ पे पूछा गया है, राउटर के बारे में ही पूछा गया, बस थोड़ी सी लैंग्वेज इसने ट्विस्ट करके हमें दी है। तो यहाँ पे अगर अपने राउटर की बात करें, राउटिंग की बात करें, तो कौन सी लेयर होगी आपकी, नेटवर्किंग लेयर होगी, ठीक है। और नेटवर्किंग लेयर की बात करें ना तो ये जो है ओएसआई मॉडल की कौन से नंबर की लेयर है, थर्ड नंबर की लेयर है। तो ये चीज़ें भी आपको ध्यान रखनी है, थर्ड नंबर की लेयर है जो हमें क्या करवाई, प्रोवाइड करवाती है, राउटिंग की सुविधा प्रोवाइड करवाती है। राउटिंग का अर्थ क्या है, राउटिंग का अर्थ है नेटवर्क के अंदर जो पाथ है, है ना, पाथ में से जो बेस्ट और इजी पाथ होगा ना उस पे हमारा डाटा जो है ट्रांसमिट किया जाएगा। समझ में आया? राउटिंग का मतलब यही है यहाँ पे कि जो हमारा पाथ है, जो बेस्ट है, फास्ट है, जो इजी है हमारे लिए जो रास्ता, उसको ये प्रोवाइड करवाने का काम करेगा। ये ओएसआई मॉडल की कौन सी लेयर पे वर्क करता है, नेटवर्किंग लेयर पे वर्क करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आप। अब ये क्वेश्चंस भी आपका इंपॉर्टेंट है, सारे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है जो ओएसआई लेयर से मैंने आपको करवाए हैं, बस नोट कर लेना ये क्वेश्चंस को। नेक्स्ट क्वेश्चंस में है ओएसआई लेयर जो टोकन प्रबंधन को नियंत्रित हैंडल करता है वह क्या कहलाता है, यानी कि OSI layer which handles the token management is called. OSI देखो मैंने ये बताया था कि जितनी भी लेयर है उनके कार्य जरूर याद कर लेना, है ना, कार्य जरूर याद करनी है आपको। तो यहाँ पे टोकन मैनेजमेंट का काम कौन सी लेयर करती है, इंपॉर्टेंट लगा लेना इस क्वेश्चन पे, ठीक है। यहाँ पे टोकन मैनेजमेंट का जो काम करती है वो कौन सी लेयर होगी आपकी, ऑप्शंस बी यहाँ पे करेक्ट आंसर है, सेशंस लेयर जो है। इस प्रकार के क्वेश्चंस जो है आपके एग्जाम में आपको देखने को मिलेंगे, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। ओएसआई मॉडल में सेशंस लेयर जो है वो टोकन मैनेजमेंट का काम करती है।
इस लेयर का मुख्य कार्य जो है वो क्या काम है, इस लेयर का मैं मेन कार्य जो है वो आपको बता देती हूँ। इसका कार्य है एप्लीकेशंस के मध्य रिक्वेस्ट और रिस्पॉन्स को हैंडल करना। क्या करना? रिक्वेस्ट और रिस्पॉन्स, ठीक है, ये भी नोट कर लेना। रिक्वेस्ट और रिस्पॉन्स दोनों को जो कार्य है वो कौन सी लेयर फिर करेगी, इसमें क्या आपका करेक्ट आंसर होगा, कौन सी लेयर होगी? Session layer. Session layer request और रिस्पॉन्स का काम भी करेगी, टोकन मैनेजमेंट का भी काम करेगी। तो यहाँ पे दो क्वेश्चंस के आंसर मैंने आपको बता दिए, ठीक है। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करना और अपने कमेंट्स जो है जरूर सजेस्ट करना कि आपको किस प्रकार का जो टॉपिक है उस पर आपको वीडियो चाहिए, ठीक है। साथ में ही इसके थ्योरी से संबंधित जो क्वेश्चंस है ना ओ एस I layer के, और अगर अपनी बात करें T C P I P model की ना, तो क्योंकि T C P I P जो मॉडल है उसके अंदर भी जो लेयर्स है उनके वर्क के बारे में या कौन सा डिवाइस किस लेयर पे वर्क करता है उससे संबंधित क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और ओ एस I layer में भी इसी प्रकार के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे।